तो हे दोस्तों, वेलकम है आपका Ghar ki rasoi में। मैं हूं neeraj और आपका फिर से स्वागत करती हूं अपने चैनल पर। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी सिंपल सी आसान सी paneer ki sabji की recipe. एकदम स्वादिष्ट ये recipe बनाना काफ़ी आसान है, घंटों रसोई में खड़े रहने की जरूरत नहीं है। स्वादिष्ट सी सब्जी बनकर तैयार हो जाएगी। आप इसी तरीके से रोज़ रोज़ बनाएंगे, मैं इसकी गारंटी दे सकती हूँ। bina lahsun pyaj के इतनी स्वादिष्ट बनकर तैयार होती है कि आप समझ नहीं सकते कि इसमें लहसुन प्याज नहीं है। स्वाद बिल्कुल बेहतरीन होने वाला है, बच्चे भी jhatpat बना लेंगे। तो इसके लिए दोस्तों वीडियो पूरा से पूरा ज़रूर देखें, स्किप बिल्कुल ना करें। recipe अच्छी लगे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो यहाँ पर मैंने फ्रेश पनीर ले लिया है जो करीबन 200 ग्राम है और कुछ इस तरह से पहले लंबी लंबी स्लाइसेस में फिर स्क्वायर स्लाइसेस में कट कर लेंगे। कटिंग आप अपनी इच्छा अनुसार छोटी बड़ी जैसी भी रख सकते हैं। देखिए हमें कुछ इस तरह से कट कर लेना है। इस तरह हमारा सारा पनीर कट हो गया है। इसे अब हम साइड में रख लेते हैं और मसाले की तैयारी कर लेते हैं। तो मसालों के लिए भी हम बहुत ही सिंपल सा सामान लेंगे, ज़्यादा नहीं लेना है, बस हमें ले लेना है दो हरी मिर्च। हरी मिर्च की क्वांटिटी आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लें। अगर तीखा ज़्यादा पसंद हो हरी मिर्च ज़्यादा ले लें। एक से डेढ़ इंच अदरक के टुकड़े को भी इस तरह से कट करके ले लेना है, जिससे हमें पीसने में सुविधा हो। आप अदरक का पेस्ट भी ले सकते हैं। फिर हमें टमाटर, मैंने यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ के टमाटर हैं, धो कर ले लिया है। अब इसे भी कट कर लेंगे, मिक्सी के जार में डाल देंगे, क्योंकि हमें इसे पीसना है तो छोटे-छोटे पीसेस में कट करके डाल देंगे, जिससे हमें पीसने में सुविधा हो। तो अब हम इसके पेस्ट तैयार कर लेते हैं और इसे भी साइड में रख लेते हैं। गैस पर देखिए कढ़ाई गर्म हो चुका है। मैंने यहाँ पर रिफाइन ऑयल ले लिया है जो करीबन दो चम्मच थे। फिर इसमें डाल देंगे गोटा जीरा एक छोटा चम्मच। जीरा जब थोड़ा हल्का सा ब्राउन हो जाए फिर हमें डाल देना है चार से पाँच छोटी इलायची। एक मैं यहाँ पर साबुत लाल मिर्च ले रही हूँ, आठ से दस लौंग और आठ से दस काली मिर्च। फिर तेज़पत्ता डाल देंगे। फ्लेम स्लो रख लिया है क्योंकि स्लो नहीं रहेगा तो सारे मसाले जल जाएंगे। हल्का सा हिला डुला लेंगे जिससे थोड़े से ये सौटे हो जाए। फिर हम इसमें डाल देंगे हमने जो पेस्ट तैयार किया था उसे। पेस्ट को डालने के बाद फ्लेम को अभी भी हमें स्लो ही रखना है क्योंकि इसमें हमें कुछ मसालों को ऐड करना है। जैसे कि मैं यहाँ पर डालूँगी छोटा चम्मच करीबन चीनी, एक छोटा चम्मच हल्दी का पाउडर और करीबन डेढ़ छोटा चम्मच मैं यहाँ पर धनिया का पाउडर यूज़ कर रही हूँ।
कलर के लिए मैंने यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च ले लिया है, इससे काफ़ी अच्छा कलर आता है, तीखा नहीं होता है ये। तो अगर आपको कलर चाहिए तो आप कश्मीरी लाल मिर्च ज़रूर यूज़ करें, या फिर कश्मीरी लाल मिर्च ना हो स्किप भी कर सकते हैं, फिर भी काफ़ी अच्छी बनकर तैयार होती है। और मसालों को अब हम मीडियम फ्लेम में भुनेंगे और स्वाद बेहतरीन हो इसके लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक चम्मच कसूरी मेथी। इससे काफ़ी अच्छा स्वाद आता है और सारी चीज़ों को हिलाते दुलाते अच्छे से भुनना है जब तक मसालों से तेल अलग ना होने लगे। तो हल्का हल्का देखिए मसालों से तेल अलग होता हुआ दिख रहा है, पानी कम होता हुआ दिख रहा है और मसाले अच्छे से भुन रहे हैं। तो मीडियम फ्लेम में मसालों को अच्छे से भुनना है। मसाले जितने अच्छे भुनेंगे स्वाद भी उतना ही अच्छा सब्जी का होता है। तो देखिए कुछ इस तरह से चारों तरफ से चलाते हुए हमें भुनना है। फिर डाल देना है स्वादानुसार नमक और थोड़ी देर भुनने के बाद हम डाल देंगे इसमें गरम मसाला पाउडर। गरम मसाला पाउडर एक छोटा चम्मच डाल देने से काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। तो देखिए पहले अच्छे से भून लेना है। मसालों से जब तेल अलग होने लगे तब हमें डाल देना है एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। थोड़ी देर तक चलाएंगे। बगल में मैं यहाँ पर पानी गर्म कर रही हूँ क्योंकि गर्म पानी का ही यूज़ करना होता है। गर्म पानी डालने से सब्जी में कलर अच्छा आता है और सब्जी का स्वाद भी बिल्कुल नहीं बिगड़ता। तो गरम मसाला पाउडर डालने के बाद थोड़ी देर चलाएंगे, फिर डाल देंगे गर्म पानी। पानी मैं यहाँ पर ले रही हूँ करीबन एक कप। एक कप पानी, क्योंकि ग्रेवी हमें ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं रखनी है और ना ही ज़्यादा पतली रखनी है। सूखी सब्जी बनानी हो तो आप थोड़ी ग्रेवी कम भी ले सकते हैं। तो पनीर डालने के बाद थोड़ा सा भुनेंगे, फ्लेम अभी भी मीडियम है। उसके बाद हमें पानी डाल देना है। पनीर को मैंने यहाँ पर फ्राई नहीं किया है, फ्रेश क्रीम फ्रेश पनीर थी तो पनीर को फ्राई करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर ताज़ी वाली पनीर ना हो तो आप पनीर को पहले तेल में फ्राई कर लें, फिर डालें, जिससे स्वाद अच्छा आता है। तो देखिए ढक के छोड़ दिया है मैंने, पनीर में काफ़ी अच्छा उबाल आने लगा है। मसालों का फ्लेवर पनीर में जब अच्छे से चला जाए, नमक का फ्लेवर चला जाए, तब हमें फ्लेम को ऑफ करना है। तो मीडियम फ्लेम में दो से तीन मिनट तक हमें ढककर छोड़ देना है, जिससे पनीर में मसालों और नमक का फ्लेवर चला जाए। फिर अब हम सब्जी को सर्व कर देंगे। काफ़ी स्वादिष्ट सी आसान सी paneer ki sabji बनकर तैयार हो जाती है। गर्मियों के लिए ये रेसिपी काफ़ी अच्छी रहेगी क्योंकि अचानक गेस्ट भी आ जाए आप झटपट बना लेंगे, क्योंकि इसके लिए ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है और ना ही ज़्यादा घंटों में किचन में खड़े रहने की ज़रूरत पड़ी। झटपट आसान सी स्वादिष्ट सी paneer ki recipe एक बार ज़रूर ट्राई करें, अपना अनुभव कमेंट के ज़रिए ज़रूर शेयर करें। आपको paneer ki recipe कैसी लगी, अच्छी लगे लाइक और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे प्रोत्साहित करता है। मैंने वीडियो अच्छी बनाई। आशा करती हूँ वीडियो आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप सब खुश रहें, स्वस्थ रहें। जय भारत, जय हिंद, थैंक यू।